नमस्कार आप देखरे प्रैम टीवी मैं हूँ आपके साथ आरती तिवाई वक्त हो चुका है खबर दोपहर का जहाँ ED की लडाई एक बाप फिर से देखने को मिल रही है क्या ED की लडाई पर राजनीती चड़ाई नया अनमोड लेने वाली है कि राहुल गांधी पर ED का एक्शन होने वाला है जहां राहुल गांधी ने एक बड़ा दावा करके खलबली मचा दिये शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्सपार राहुल गांधी ने दावा किया है कि संसद में चक्रव्यू वाले भासर के बाद उनके उपर ED छापे मारी की तयारी कर रही है रात करीब दो बज़े राहुल गांधी ने एक्सपार पोस्ट किया उन्हें ED सूत्रों ने बताया है कि ED उनके खिलाफ एक्शन की तयारी में संसद राहुल गांधी ने दावा किया है कि संसद में चक्रव्यू वाले भासर के बाद ED छापे मारी की तयारी कर रही है राहुल गांधी ने ट्विटर पा ट्वीट करते वे लिखा कि सूत्रों के मताबक उने ये पता चला है कि ED के एक्शन होने वाला है राहुल ने लिखा कि दो में से एक को मेरा चक्रव्यू वाला भासर पसंद नहीं आया ED के सूत्रों से मुझे पता चला है कि छापे मारी की तैयारी की जारी है मैं खुले लिल से इंतजार कर रहा हूँ नाश्ता मेरी तरफ से होगा जी हाँ बाहे खोल कर राहूल गांधी इंतजार कर रहे हैं ED का उन्होंने ट्विटर के माध्यम से बताया है और इसके बाद सबसे पहले वो बयान आपको सुना देते हैं जिसके बाद राहूल गांधी को च्छापे की आशांका और उसके बाद गिरी रासिंग ने जो पारटवार किया है पहले वो बयान आपको सुना देती हूं अभिमन्यू को चक्रवीव में फशा कर ट्राप कर कर छे लोगों ने मारा तो चक्रवीव होता है स्पिकर सर वो लोटव के शेप में होता है कमल के फोल के शेप में होता है 21 सदी में सर एक नया चक्रवियू तियार हुआ है और उसका चिन प्रधान मंत्री जी अपनी छाती पर लगा के चलते कि ठीकर सर अजारे हर्याना में चक्रवियू के बारे में थोड़ी रिसर्च की और पता लगा कि चक्रवियू का एक दूसरा नाम होता है पड्मवियू मतलब लोटस फॉर्मेशन तो जो चक्रवियू होता करता है बात करता है संबिधान लेकर के शदन में आते हैं मैं चुनवती देता हूँ कि ये राहूल गांधी बताएं, कौन अजिकारी ने इनको इंसाइडर में फोन किया, ये भरम मत पहिलाएं, ये सरमिंदित हैं, अनुराग ठाकुर के परस्नों का जवाब नहीं दे पाए, इनके परदादा पिछ्रों को धोखा दिया, जवाहरलाल नहरू, इनकी दादी धोखा दी, मंडल कमिशन के रिपूर्ट पर, इनके पिता जी ने हाउस में रोका, इन्हों ने नहीं उसको उजागर किया, ये पिछ्रों के बड़े दुस्मन है, नया नेलेटिव गरने में, जूट की खेती करने में माहिर हैं, देश का जूट फैलाने का अरोप लगाया गया है, बीजेपी की ओस, उनने का कि ये गलत नेटिव फैलाया जा रहा है, राहूल गांधी की ओर से, और इसके लावा गिरी राज सिंग कहते हुए नजर आए, कि सिर्फ और जूट फैलाने का काम, इनके दादा ने किया, इनके पिता जी ने किया, और अब राहूल गांधी भी छूट फैलाते वे नजर आ रहे है, और आकरकर राहूल गांधी के ट्वीट ने एक बाद फिर से सियासत में उफान ला दिया है, तूफान ला दिया है, और अब केजरी वाल की रापर राहूल गांधी चलते वे नजर आ रहे है, इसा कहा जा रहा है तो वह ए रहुल गानधी का का बीट डिकर्स करते हूं जुसमें उनने कहा कि मेरा चक्वियू वाला भाचर पसंद नहीं आया और पसंद नहीं mooाने के बाद मुझोपर कारवाई lost जा सकती है उन्होंने लिखा कि एडी के अधिकारियों का चाय और बिस्किट के साथ स्वागत करूंगा वहीं राहूल गांदी ने कहा कि हम बाहें फैला कर पर इंतजार कर रहें कि जब एडी आएगी तो चाय बिस्किट मेरी तरफ से होगा तो वहीं राहूल गांदी के इस सयोगी राहूल गांदी का समर्थन करते वे नजर आ रहे हैं और इसके साथ ही केजरिवाल की पार्टी भी राहूल गांदी के समर्थन में है तो वहीं इस मुद्दे को लेका इंडी गडबंदन एक साथ नजर आ रहा है सिर्व सेना भी इसके समर्थन में है आपको बता दे कि डर तो अखिरकार होना ही चाहिए क्योंकि इससे पहले केजिवाल, संजे सिंग, मनीश शिशोद्या ने भी ट्वीट किया था और उसके बाद ED का एक्षन देखने को मिला उसके बाद का अंजाम सभी ने देखा और अब राहुल गांधी ने भी एक बाद डल जता दिया है कि ED का एक्षन होने वाला है तो महीं क्या ED के लड़ाई पर राजनीतिक चड़ाई नया मोल लेने वाली है क्या राहुल गांधी पर ED का एक्षन होने वाला है राहुल गांधी का ये चक्र व्यू है या फिर चक्र व्यू में राहुल गांधी फसेंगे ये आगे की तस्वीर अपने आप में साफ हो जाएगी लेकिन जो आज देर राज से सियासी सरगर्मी स्ट्वीट से बढ़ गई है उसके बाद सियासी तूफान आ चुका है वार पलट वार का दौर देखने को मिल रहा है एक तरह भारती जन्ता पार्टी इस पर हमला वर है मुकेश यादो इस कबर पर जौद अपडेट के साथ लाइव हमारे साथ चुल चुके हैं मुकेश यह गांदी का चकरव्यू है यह चक्रव्यू में राहुल गांदी पास्ते वे नजर आ रहे हैं देखिए मौजूदा समय में जो बिपच्छ है वो ताकतवर है और उनकी सांसत के अंदर जो उनकी सांसत के शदस्यों की संख्या है उसमें भी बढ़ोतरी हुई है और जाहूर से जाहूर जाहिर लिए पूरे मामले में क्या प्रतिक्रिया सामने आई है मुकेश जी देखिए जो कांग्रेस के लोगों का मानना है उनका है कि हम इस समय जो बिपच्छ में है हम ताकतवर्म है और हम जो जनता की आवाज है हम बिपच्छ में बनकर उभरेंगे और एक तरब महंगाई का मुद्दा हो या देश में जात जनगर्ना का मुद्दा हो और अभी आपने मौजूदा समय में देखा तो राहूल गांधी ने सांसत के अंदर बड़ा प्रहार किया था जाती जनगर्ना को लेकर और विपच्छ को घेरने की कोशिस भी की थी और विपच्छ ने भी अनराग ठाकूर है पूर केंदरी मंत्री हैं उन्होंने इसमें कला जवाब दिया और राहूल गांधी से उनकी जात को लेकर सवाल किया तो विपच्छ ने काफी हंगामा देखने को मिला सांसत के अंदर और बाजपा कहीं ना कहीं आपने आपको अस कांग्रेश को गेंने की कोसिस कर रही है और इसी में राहूल गांधी पुराने निता है और इस समय चुनावा में परिपक्टि भी हो चुके हैं तो वह जानते हैं कि जो भृष्टाचार के पुराने मुद्धे हैं उनको जनता की बीच में जरूर ले जाएगी इसलिए उन जिक्र किया की उनका बयान रास नहीं आए एक से दो लोगों को उनका बयान रास नहीं आए वो कौन ऐसे लोग है मुकेस जी मुकेस जी आपको वारी आवाज पिर पर रही है जी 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 तो जाहिज सी बात है वो देश के प्रधान मंत्री या ग्रह मंत्री कई न कई उनका ही सारा वहीं पर है और वो सीधे उनको कड़ी टक्कर दे रहे हैं केजरिवाल हो मनीश शोद्या हो या फिर संजे सिंग और ने भी पहले ट्वीट किया कि एडी हमारा पीचर कर रही यानि कि हमारे पर सिकंजा कर सकती है उसी के कुछ दिन बात क्या होता वो सहर को ही देखता है केजरिवाल अभी भी गिरफतार है क्या लगता है राहुल इस चीज का डर तो है अभी केजरिवाल जी जेल में हैं संजे संजे सिंग अभी जेल से बाहर आए हैं आपने मौदूदा सामय में संजे सिंग का एक बयान सुना होगा जब वो कहते हुए नजार आ रहे थे कि आभी मैं जेल गया हूं अब आगे आप विपच्छ को कह रहे कर रहे हैं हुझे कि हमाइसाथ गलत हो रहा है हमें जबरन जेल में डाला जा रहा है और वो बीजेपी ये लोगों को घेरने की को सिस कर रहे हैं वो के इस विपच्छ हर मुद्टे पर एक साथ नज़र आ रहा है राहुल गांदी राद को ट्वीट करते हैं उसके बाद उनके समर्थन में उतारते हुए नज़र आ रहे हैं और सरकार पर हमलावर है देखे जो बिपच्छ है वो जानती है कि अगर हम लोग आपस में एक्जूट नहीं होंगे तो हम लोग कहीं न कहीं सभी अभी चाय जहारखंड की बात रही हो वहां भी देखे बड़ा उठापट देखने की मिला उत्तर प्रदेश में भी जल्द कुछ उठापटक देखने को मिल सकता है और यह सब चीजे हैं जो बिपच्छ जनता की बीजेटी को कहरे है रहूल गांदी जूट फैलाने का काम कर रही है जिस प्रकार उनके दादी जूट फैल दाती थी उसके बाद उनक पाल्ट का कार कईर करता रहा हो चायर प्रदेश लेबका करता रहा हो इक बरा अंसासित कारता रहा है और वजेपी जो राहूल गांदी और इनके पालटी के लोग जो बोलते हैं इन उन चीजों का मन्थन करने के बाद एक बयान जारी करती है, आप है सोसल मीडिया की टीम हो या सोसल मीडिया में कांग्रेस के खिलाब कोई बाते हों, तो BJP साच्छों के साथ उस चीजों का खंडन करती है, जिससे जनता के बीच में एक अलग संदेश जता है, तो कहीं न कहीं BJP राहूल गांधी और एंडी गडबंधन को घेरने का काम तो कर ही रही है, और इसमें जाहिर सी बात है, जो इनकी बाते आती हैं, तो उनको लोगों को बीच पे ले जाते हैं, ये स्ट्वीट ने सियासी भुचाल तो लाही दिया, आप आगे देखना होगा कि आखिरकार राहूल गांधी पर एडी का सिकंजा कस्ता है, या फिर चक्रवियू में राहूल या चक्रवियू में फसाते हुए नजर आए राहूल, तो तमाव अब जेट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका सपादिक्ष ख्लेश यादो ने मुक्रमंत्री योगी अधितनाथ के बयान पत्रपड़ी की है, उनने शोशल साइट एक्स पर लिखा है कि सवाल ये है कि इनकी प्रतिष्टा को ठेस किसने पहुचाई है, उनने ने कहा कि दिल्ली का गुसा लखनों में क्यों उतार रहे है सवाल ये है कि उनकी प्रतिष्टा को ठेस किसने, यानि कि आखिरकार किसने ठेस पहुचाई है उनकी प्रतिष्टा पार, सामने वालों से बता रहे हैं पीछे वालों को, कोई है पीछे, आपको उताद की गुरुबार को विदान सवा में संबोधन देते वे मुक्मंत्री योगी अधितनात ने कहा था कि मैं यहाँ पर नौकरी करने नहीं आया हूँ, अगर मुझे प्रतिष्टा चाहिए होती, तो मट में भी बहुत मिल जाती हम विवस्था बदलने आये, जो गड़बडी करेगा, वो अंजाम भुकतेगा, खले शादों ने उनके इसी बयान प ठिपड़ी किये हैं और उसके बाद उनने कहा कि आखिरका उनकी प्रतिष्टा पर कौन ठेस पहुचा रहा है और दिल्ली का गुस्ता लखनों में क्यो उतारा जा रहा हूँ, आपको वो बयान सुना देती हूँ, जब मुक्यमल्टरी योगी अधितनात ने सीधे तोर पच प्रदेश के व्यापारी और देटी के सुरक्सा में सेव लगाने का काम करते हैं, जो प्रदेश के अंदर राजत्ता पैदा करके सामने लोगों का जीना हराम करते हैं, मेरा भाहित तो बंता मैं यहां नोकरी करने नहीं आया हूँ, कता ही नहीं, मैं यहां पर इस बाद के आया हूँ, कि अगरों करेगा तो भोगतेगा भी फिर हूँ, और इसलिए मैं यहां पर आया हूँ, कि हम लोग उससे लड़ेंगे, यह लड़ाई हमारी सामने लड़ाई नहीं है, यह प्रतिश्था की लड़ाई भी नहीं है, मुझे प्रतिश्था पराप्त करनी होती है, तो मुझे से ज़ड़ा प्रतिश्था अपने बठने लूँ जाती है, कोई हो सिप्ता नहीं मेरे ले, लेकिन इस परकार के घुम रहाँ पर एक उत्थों को लेकर क्या पते हैं, अब लोग बोलते हैं, इस परकार के अना उससे बातों की तरह आप ध्याना करते हैं, आप इ लगातार इस पूरे मामले में सियासी बयान बाजवी देखने को मिल रहे हैं, उपमंग मंत्री केश्व प्रसाद बोरी के भाजपा कारिश समती में सरकार संग्ठन से बढ़ा है के बयान के बाद भाजपा में भूत्रा ला गयाता, आलंकि यूपी में विदान मंडल में मा मुक्य मंत्री योगी अधितनाद के साथ दोनों मुक्य मंत्रियों ने मीडिया को संबोधित किया था, यूपी के मुक्य मंत्री योगी अधितनाद के प्रतिस्था वाले बयान पर आखिले श्यादों ने पलटवार किया है, और सोशल मीडिया प्लटपार्म पर कहा था कि, यानि कि ट्वीट किया है कि दिल्ली का गुस्सा लखनों में क्यों तारा जोरा है सवाल यह है कि इनकी प्रतिष्ठा को आखिरकार किसने ठेस पहुच वहीं से पहले विधान सवा में तीखे तल्ख देवर दिखे थे मुख्यमंत्री योगी अधितनात इन्होंने साफ तोर प पलटवार करते हुए नज़र आए अखिलेश यादो इस खबर पर ज्याद अपडेट के साथ हमाई साथ पवन लाइफ जूर चुके पवन अब यूपी की सियासत प्रतिष्ठा पर आ चुकी है कोई कहता है कि मैं आप प्रतिष्ठा के लिए नौकरी नहीं करने आया हूँ तो अब इस पर अखिलेश यादो ने पलटवार किया कि आखिर कार प्रतिष्ठा पर कौन सवाल कर रहा है पवन बिल्कुल देखे आर्टी जिस तरीके से जो तस्वीरें सामने आई हैं ऐसे में कहीं ने कहीं जो राजनीती का सियासी पा रहा है वो पूरी तरीके से गर्म हो चुका है मुक्तमंत्री योगी आदितनात ने सदन में कहा कि मैं यहाँ पर नौकरी करने नहीं आया हूँ और इसी बात को लेकर सपा प्रमुक अकलेश यादों ने मुक्तमंत्री योगी आदितनात पर तंज कशा है उन्होंने कहा है कि दिल्ली की बात को लकन हो नहीं नहीं दिखा रही है तो तु taj fare में जो राजनीति का सियाशित भारा है वो पूरी तरीके से गर्म हो चुका है लोग लगाता जो भी राजनेता है वो एक गूसरे पर इस तरीके से आरोप प्रस्तिया रोप लगा रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीती रदिली की राजनीती की दिशा को तै करती है अश्वरा प्रस्तिया तरीके करना मुख्टमंत्री योगी अदितनाथ का सदन में इस तरीके की बात कहना तो कहीं ने कहीं ये तस्वीरे दिखा रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो राजनीती है इसका सियासी पारा पूरी तरीके से गर्म हो चुका है क्योंकि मुक्तमंत्री योगी आधितनात के बयान को लेकर सपा प्रमुक अखलेश यादों ने तंज कसा है हलाकि इस बात को लेकर मुक्तमंत्री योगी आधितनात ने चुटकी भी लिये लेकिन तस्वीरे कहीं ने कहीं ये दिखा रही है कि उत्तर प्रदेश की राजनीती का जो सियासी पा रहा है वो पूरी तरीके से गर्म हो चुका है पवन ये पहला इसा मौका नहीं जब CM योगी माफिया हो दंगाई हो या फिर हुरदंगी उसके खिलाफ एक्शन लेते हुए नजर आए और अब तो बुलट ट्रेन वाले एक्शन देखने को मिलेगा इन पर बिल्कुल देखें आती अखास कर से अगर हम प्रियागराज की बात करें तो बीते वर्ष की बात जरूर उसमें जो है शामिल करनी होगी क्योंकि जिस तरीके से मुक्धमंत्री योगी आदित्रात ने सदन में जोड़ देकर कहा था कि उत्तर प्रदेश में मापियाओं को मिट्टी में मिला देंगे अगर हम बीते दिनों की बात करें तो जिस तरीके से राजदानी लखनाओं में जो उपद्रवी हैं उनकी तस्वीरे सामने आई हैं उनके उपर जिस तरीके से कारेवाई की गई है या जिस तरीके से प्रदेशों की बात की जाए चाए मापियाओं की बात की जाए या भू तो जिस तरीके से योगिया दितनाथ का यह जो आप बुलट के तरीके से लगातार जो कारिवाई है वो देखने को मिल रही हैं तो यह कहा जा सकता है कि सदन की यह बाते कहीं ने कहीं मुक्रमंत्री योगिया दितनाथ जमीनी धरातल अस्तर पर उतारेंगे जैसे कल एक बाद फिर से केशा प्रसाद मौड ने अपनी बात को दोराते वे नजर आए कि संगठा अंसरकार से बड़ा होता है और उसके बाद अब अखलेश यादो का ट्वीट सामने आए किया यूपी में सब कुछ ठीक चल रहा है देखें अगर तस्वीरें की बात करें तो आर्टी कहीं ने कहीं बीते दिनों लोग सबा चुनाओ बीतने के बाद जो उत्तर प्रडेश की राजनीती है उसमें सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है ऐसा कहा जा सकता है क्योंकि तमाम ऐसी तस्वीरें सोसल मीडिया पर सोसल साइड पर तमाम जो न्यू चैनल्स है चाहे अखबारों की बात करें ऐसी जगह पर राजनीती जो पारा है उसके गर्म होने की तस्वीरें सामने आई है चाहे मुखमंत्री योगी आदितनात के बयान की बात की जाए अखले श्यादों की बात की जाए राहुल गांधी की बात की या डिप्टी सियम केसो प्रशाद मौर्या की बात की जाए तो जिस तरीके से तस्वीरें हैं ऐसे में ये तो नहीं कहा जा सकता कि यूपी में सब कुछ ठीक चल रहा है लेकिन जिस तरह से आने वाले 2027 का जो चुनाओं है बो नस्दीक आ रहा है से में ये जरू कहा जा सक कि यूपी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है क्योंकि 2027 के चुनाओं की जो तैयारी है उसको लेकर मुख्यमंत्री योगी आजी तनाथ ने बीते दिनों बैठक भी की है उन्होंने साब तोर पर अधिकारियों को साब तोर पर जो संगटन के लोग हैं जो पार्टी के मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ पर पलटवार करते नजर आए अखिलेश यादो उन्होंने ट्वीट पे ट्विटर के माध्यम से लिखा है कि आकरका सवाल यहीं है कि इनकी प्रतिष्ठा को ठेज किसने पहुंचाई है उन्हें ने कहा कि दिल्ली का गुसा लखनों में आखिरकार क्यों तारा जारा सवाल यहीं है कि इनकी प्रतिष्ठा को ठेज किसने पहुंचाई वहीं वो कह रहे हैं ट्वीटर के माध्यम से लगतार कि आखिरकार यूपी का गुसा यानि कि माफ कीजिए कि दिल्ली का गुसा यूपी में क्यों तारा जारा है खबर दुपर में फिलाल इतने ही देखते रे प्राम टिवी झाल झाल झाल